ये रेसिपी बहुत ही खस्ता और कुरकुरी बनकर तैयार हुई है। इस रेसिपी को आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और हाँ, इसे आप आटे से बना सकते हैं, कम मेहनत में और बहुत ही कम सामान में और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक थाली में आधा कटोरी से कम मैंने पानी डाल दिया है और आधा कटोरी से कम ही थोड़ी चीनी डाल दी है। मीठा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। इसके बाद दो चम्मच घी डाल देंगे और एक जो कटोरी भरकर इसमें आटा डाल देंगे और थोड़े कुछ ड्राई फ्रूट मैंने डाली हैं, जिसमें है काजू है, बादाम है। इसे आप छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाल दीजिए और भी ड्राई फ्रूट इसमें जो आपको पसंद हो वो भी इसमें डाल सकते हैं। थोड़ी सी सौंफ डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इसके बाद सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और जो पानी है इसी से हम आटा लगाएँगे। अगर एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा बहुत और डाल लेंगे, नहीं तो इसी पानी से आटा गूँथ जाएगा। हमें सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है, थोड़ा हम कड़ा ही आटा लगाएँगे जिससे बहुत ही खस्ता बनकर ये रेसिपी तैयार होगी। देखिए मैंने आटा जो है इसी पानी से लगा लिया, एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब मैं इसे जो है 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी। 10 मिनट रेस्ट के लिए रखने के बाद आटा थोड़ा सेट हो जाएगा। 10 मिनट के बाद हम आटे को अच्छे से मसल लेंगे और मसलने के बाद इसमें से एक बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे और लोई तोड़ने के बाद हम बड़ी सी रोटी बेलेंगे। रोटी को हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करना है। देखिए हमने जो है मोट रोटी बेल कर तैयार कर ली है। हमें एक बराबर ही बेलना है, कहीं मोटा कहीं पतला नहीं रखना है। इसके बाद हम इस तरीके का एक ढक्कन लेंगे और गोल शेप में इसे कट करेंगे। आप किसी और शेप में इसे कट करके तैयार कर सकते हैं। सच में ये रेसिपी इतनी टेस्टी होती है और खाने में तो बहुत ही बढ़िया लगती है, बच्चों को तो और पसंद आएगी। और एक आप अपने अनुसार कम मीठा या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए मैंने सारे पीसेस को कट कर लिए हैं और बाकी बचे हुए आटे का भी हम ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इसे जो है हम एक चाकू लेंगे या किसी और चीज़ से हम ऊपर से थोड़ा निशान लगाएंगे, जिसे देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। और आप कोई और भी शेप इस पे दे सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। अब इसे मैंने एक प्लेट में उठा लिया है और ऐसे ही जो बाकी बचा हुआ आटा है उसका भी हम बनाकर तैयार कर लेंगे। और गैस पर मैंने पहले ही रख दिया था तेल गरम होने के लिए। तेल मीडियम गरम होना चाहिए, तब हम एक एक पीसेस को इस तेल में डाल देंगे और आंच को मीडियम ही रखेंगे।
सारे पीसेस को डालने के बाद इसमें अच्छे से जो है इसे थोड़ी देर पकने देंगे, उसके बाद दूसरी साइड में इसे पलट देंगे। तकरीबन कम से कम पंद्रह सेकेंड के बाद हम दूसरे साइड में इसे पलट देंगे और इसे उलटते पलटते हुए मीडियम आंच पर जो है पाँच से छः मिनट में यह बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। सच में बहुत ही बढ़िया रेसिपी होती है। इसमें ना ज़्यादा मीठा है ना कुछ और है। मीठा तो आप अपने अनुसार इसमें कर सकते हैं, लेकिन ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मैंने इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से इसे सेक लिया है। अब मैं इसे एक थाली में निकाल लूँगी और ऐसे ही बाकी बचे हुए जो है उसे भी मैं ऐसे ही तल लूँगी। सच में ये बहुत ही बढ़िया लगती है। देखिए मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। इसमें से देखिए कितनी बढ़िया आवाज़ आ रही है, तो खाने में कितनी टेस्टी लगेगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। हाँ, और एक बार ट्राई तो ज़रूर कीजिएगा।